कि स्टेटिस को का मतलब जो इसा था पहले से ना अभी उसमें गनेशा बिठा सकते हैं ना हमें नमास पढ़ने से रहोग सकते हैं और अच्छा आडर है हर दोनों को अच्छा है हर आदमी हर अतारी कुसल्मान की भी है सूच के समझ के जो चीज करना है तुरी जस्टिस हाई बेंच डबल बेंच का आडर हुआ है को टूंटिफाइज जीरो आगस्ट माइस इसाथ को चोविस गंठे के अंदर डबल बेंच का बहुत सीरियस मैंटर जो किया यह आडर को सुप्रिम कोट में पहले से हम भी बोलते थे कि दो सौ स साल से जो लैन्ड है दो सु सौ स के पहले से जो लैन्ड जो करते हैं जो इत गए में यीदगा करते हैं और मुसल्मान के वक्त की वक्त जो चाहती है वो कर सकते थे यही काम था यही दी होनरेबल बेंच अब्जर किये यह आज के आडर में करके मैटर उनके सामने नहीं रखा मैटर को डिस्पोस कर दिया करके सेम सिमिलर मैटर जैसा जो चीज सुप्रिम कोट में पूछे हैं वो आ आप हई कोट हानरेबल हई कोट में फिर द्वारा केश चलाएए करके रिमैंड करा है अज का दिन और अच्छा अडर है हर दोनों को अच्छा है यह जो बीबी एंपी हो स्टेट गवर्मेंट हो वक्त हो सीमियो हो इसी टेम पे हर आदमी हर डिपार अथारिटी हमारी जो भ आदेती में लेके गए उसको हानरवल सुप्रिम को रेक्टिफए किया तो अभी फिर भी रिमैंड हुआ जो आड़र डबल बेंच का आड़र 24 गंठे के अंदर किये तो उसको रत कर दी स्टेटिस्को का मतलब जो इससा था पहले से ऐसा ही करो ना अभी उसमें गणेशा बिठा सकते हैं ना हमें नमास पढ़ने से रोख सकते हैं इद्गे की जैसा 200 साल से चलते आ रहा है वह बहुत सीरियस नोट लिए तीनों जड़ भी लेके ला लिए constitutional court में अब कल से याने next अगले date से हाई court में लगेगा हाई court में यह चाहिए कि हमारा title हमें कैसे उसमें कौन proper petitioner है कैसे उसको प्रूब कराएं क्या हमें ट्रिबुनुल के हद तक वक्ट्रिबुनुल से कराएं वक्ट्रिबुनुल का हमें उसमें वास्ता दे के वहां पर जब तक होता है जो हुआ है उसको आडर करवाएं क्यूंकि जो भी आडर करते हैं फिर भी जाना पड़ता है फिर भी honorable supreme court के सामने तो इसलिए यहां पर ए बेंच आज अच्छा साडर दिये अब समल के जाना लेके जाना उसको ना उसमें फूजा हो सकता ना दुसरा कुछ हो सकता जो 200 साल से होते आया है यही मेंटेन करेंगे और यहां तक supreme court का observation strong से है कि वह वक्ट का लैंड है और दोनों तरफ से भी बोलें state से भी बोलें अबजर करें हैं यह अब इसको वक्ट के अंदर central वक्ट के अंदर कौन से अतारिटी कैसे क्या करते हैं उसका काम एकदम सही करना है ऐसे यह पूरे चीजों में जितने अभी तकरीबन 75,000 चीजा करना टेक में बेंगलूर में पेंडिंग है इसे चीजा यही चीज ऐसे तम एक मोखा Honorable Supreme Court एक guidance दालके आज आडर को क्वाश करके double bench का single bench में जो हुआ वही आडर वह भी आडर ने स्टेटिस को का मतलब स्टेटिस को दोनों bench का ने जैसा था आइसा आई जैसा था नमाज होती मुसल्मान के जो मुसल्मान चाहता था वैसा होता था को उन भी आये खेल जाएं करें मगर जो स्टेट गोवर्मेंट का मंजूरी जो थी पूजा यहने गनेशा बिठाने की वह फिलहाल रोका गया उसके बाद भी नहीं होगा जब तक कोटों का आडर इसमें पूरा आए इन्हें कोटों का आडर जो जल्दी भी आ सकता है इसमें क्योंकि एलेक्श सुप्रिम कोट को जा सकते हैं तो इसलिए हमारे दाखलात हमारे पेपर हमारे चीज वक्त काउंसिल के तहद एक के तहद ट्रिबूनल के तहद जो टाइटल पका कैसे करना वो वो खानून के तहद टाइटल बनाने की पूरी कोशिश करके हम इस हाई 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 कोट में भी चलाएं और दुसरी उसकी जुरिडिक्शनल कोर्ट में भी चलाएं इसकी उमीद है उसका रास्ता आज सुप्रिम कोर्ट दिया है स्लावन